Hello guys, this side Nikki और आप देख रहे हैं अपने YouTube channel I Q students point. So guys, जो हमारी फर्स्ट यूनिट है वो है राजनीति क्या है, राजनीति का सिद्धांतीकरण। हमें इसमें पढ़ना है what is politics और political theory क्या होती है या थ्योराइजिंग किस तरीके से होता है या बहुत सारी चीज़ें, मतलब थ्योरी के अंदर क्या होती हैं, बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। तो उसको हम कंटिन्यू करते हैं। इससे पहले मैं आपको उसकी डेफिनेशन एक इंट्रोडक्शन के तौर पे बता देती हूँ। अगर आप उसको इंट्रोडक्शन में लिखना चाहो तो लिखना, अगर आप उसको what is politics में लिखना चाहो तो उसमें भी लिख सकते हो, ठीक है। जनता के सामाजिक और आर्थिक स्तर को ऊंचा करना राजनीति है। नागरिक स्तर पर या व्यक्तिगत स्तर पर कोई विशेष प्रकार का सिद्धांत एवं व्यवहार राजनीति कहलाती है। अधिक संकीर्ण रूप से कहें तो शासन में पद प्राप्त करना तथा सरकारी पद का उपयोग करना राजनीति है। ये मैंने यहाँ पर लिखा है इंग्लिश में, इंग्लिश में आप इसको कॉपी कर सकते हैं। तो politics जो है ना, एक ऐसी एक्टिविटी है जो कि डिसीजन मेकिंग पर भी डिपेंड करती है कि यार अगर मैं पॉलिटिशियन हूँ, मतलब पॉलिटिशियन सिर्फ politics वाले पॉलिटिशियंस ही नहीं होते हैं, पॉलिटिकल फिलोसफर्स भी होते हैं जो अपने अपने पर्सपेक्टिव देते हैं। तो उन पर्सपेक्टिव के अकॉर्डिंग कि हमें एज अ politics एक, एक सब्जेक्ट ले लो, एक, एक टॉपिक ले लो, हमें उस पर डिसीजन मेकिंग करना है कि हाँ जी क्या ठीक है क्या नहीं है। एक चीज़ आपको याद रखनी है जो आप इन फ्यूचर भी कहीं ना कहीं पढ़ोगे कि political theory के या politics के, political science के तत्व, एलिमेंट्स क्या होते हैं। उनके एलिमेंट्स स्वतंत्रता, समानता, न्याय, ठीक है, जस्टिस, फ्रीडम, इक्वालिटी, ये सब उसके एलिमेंट होते हैं, तत्व होते हैं। इसमें कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, बहुत इजी बात है। आप पेपर में लिखना चाहो लिख कर आना, टीचर अगर आप लिख कर आते हो तो टीचर बोलेगा कि हाँ बच्चा सच में एक्चुअली में पढ़ने वाला है, क्योंकि उसको ये वाली चीज़ अभी से पता है जो उसको इन फ्यूचर में पढ़नी है। तो ये एक आपकी नॉलेज के लिए है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है जी। <clears throat> ये आप, अब जो मैंने आपको हिंदी में दिखाया था ना, ये वो वाला इंग्लिश में है, वो पीछे वाला कुछ और था, मतलब आगे की लाइंस थी। Politics is to raise the social and economic level of the people. Any special type of principle and behavior at the civic level or at the individual level is called politics. ठीक है। What is politics में जो मैंने आपको इंग्लिश में भी यहाँ पर दिखाया है, ये वाला, ये इसका हिंदी वाला पार्ट है। राजनीति उन गतिविधियों का समूह है जो समूहों में निर्णय लेने या व्यक्तियों के बीच सत्ता संबंधों के अन्य रूपों जैसे कि स्थिति या संसाधनों के वितरण से जुड़ी होती है। सामाजिक विज्ञान की वो शाखा जो राजनीति और सरकार का अध्ययन करती है उसे राजनीति विज्ञान कहा जाता है, ठीक है।
ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसको आपको लिखनी है। आप ये कॉपी कर लो, चाहे आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हो या हिंदी मीडियम के बच्चे हो, इसको आप कॉपी कर लो, ठीक है। अब मैं आपको पढ़ाऊँगी तो उसको आपको बहुत ध्यान से समझना है, ये वाली बात आप याद रखिएगा। तो ये आ जाता है राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ और परिभाषा। राजनीतिक सिद्धांत की परिभाषा इसमें लिखी हुई है। इसका अर्थ इन्होंने बताया है कि सिद्धांत राजनीतिक और सिद्धांत दोनों ही शब्द अलग-अलग समझने की ज़रूरत है। देखो, राजनीति हो गई politics, सिद्धांत हो गई थ्योरी। थ्योरी तो किसी भी की भी हो सकती है, है ना। थ्योरी तो इंसान की भी हिस्ट्री कह लो, हिस्ट्री लिखते हैं इंसान की, डॉक्टर्स लिखते हैं तो वो एक थ्योरी के बिहाफ पर लिखते हैं कि इसका ये नाम है, एज है, इस ये है, वो है, वो है, बहुत सारी चीज़ें। वैसे ही political theory एक इसी तरीके की चीज़ होती है जिसमें सभी चीज़ को एक थ्योराइजिंग के तौर पर रखा जाता है। मतलब मैंने मान लो जस्टिस टॉपिक उठाया, न्याय ले लिया, अब न्याय का कि जी न्याय ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, सभी को इक्वल मानो, ये करो वो करो, उसको मैंने थ्योरी के तौर पे डिस्क्राइब कर दिया। ये याद रखना, थ्योरी ज़्यादा बड़ी नहीं होती है, थ्योरी नॉर्मल ही होती है, उसको अलग रखा जाता है। फिलॉसफी ज़्यादा बड़ी होती है अकॉर्डिंग टू पॉलिटिकल लैंग्वेज, ठीक है। आप अगर आपका आगे फिलॉसफी है तो आप आगे फिलॉसफी पढ़ोगे, बेफिक्र रहो। अच्छा जी, इन्होंने बोला है सिद्धांत को अंग्रेजी में थ्योरी कहते हैं, जो कि एक ग्रीक शब्द है जिसका संबंध अन्य दो शब्द थ्योरिया और थ्योरमा से लिया गया। थ्योरिया का मतलब है जो हमारे आसपास घटित हो रहा है उसे समझने की क्रिया और प्रक्रिया, और इसे सिद्धांतीकरण कहा जाता है। थ्योरमा जिसका अर्थ है वो कॉन्क्लूजन जो थ्योरी को बना देता है लास्ट में, ठीक है। तो इन्होंने यहाँ पर बोला है कि इसका अभिप्राय किसी परिणाम अथवा निष्कर्ष को सिद्ध करना और उसे वैध ठहराना नहीं है। इसको, इसकी जो है हम डेफिनेशंस देखते हैं। अगर आप लोगों को डेफिनेशंस में, मतलब जैसे यहाँ पे ये इन्होंने हिंदी और इंग्लिश में मैंने आपको दोनों में ही दिखा दिया, ठीक है। एंड्रयू हेकर बोल रहे हैं कि राजनीतिक सिद्धांत में तथ्य और मूल्य दोनों समाहित हैं, वो एक दूसरे के पूरक हैं। दूसरे शब्द में हर सिद्धांत शास्त्रीय, वैज्ञानिक और दार्शनिक है, दोनों की भूमिका निभाते हैं, ठीक है। इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, आप इसको कॉपी कर लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। जेर्मिनो बोल रहे हैं ये वाली चीज़ कि political theory एक ऐसी रियलिटी, सामाजिक सोशल रियलिटी पर है जो कि कहीं ना कहीं थ्योरी को क्रिटिसाइज़ करती है, सिद्धांतों को आलोचनात्मक व्यवस्था में रखती है। जॉर्ज सेबाइन के अनुसार broadly political theory means as anything about politics और relevant to politics and narrowly as the disciplined investigation of political problems, ठीक है। तो जी ये डेफिनेशंस आपको कॉपी कर लीजिए, बहुत ज़रूरी हैं, बहुत ही ज़्यादा। आगे बढ़ जाते हैं, राजनीतिक सिद्धांत और उससे संबंधित शब्द क्या होते हैं।
ये बात आपको याद रखनी है। राजनीतिक सिद्धांत से रिलेटेड राजनीतिक विज्ञान, political science, राजनीतिक दर्शन, political theory, वो सॉरी फिलॉसफी, राजनीतिक विचारधारा, पॉलिटिकल थॉट और हमारा आगे राजनीतिक सिद्धांत, ठीक है, political theory. ये सभी वर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं स्टूडेंट्स, इनको आपको याद रखना है। हमें एक्चुअली में ये समझना है कि इन लोगों, इनमें सब में क्या डिफरेंस है। देखो, political science, राजनीतिक विज्ञान एक, एक सब्जेक्ट है, एक टॉपिक है, एक विषय है। उसके अंदर राजनीतिक दर्शन जो होता है वो हम किस तरीके से रखते हैं, वो फिलॉसफी के तौर पे, कि मतलब राजनीतिक दर्शन, political philosophy हमें ये बताती है कि टॉपिक्स को किस तरीके से एक राइटर लिखकर जा चुका है दस बीस तीस वॉल्यूम्स में, और उसको फिर हम एक थॉट या थ्योरी के तौर पे पढ़ते हैं। फिर इसके बाद आती है राजनीतिक विचारधारा, पॉलिटिकल थॉट, कि भाई साहब पॉलिटिकल थॉट तो कोई भी दे सकता है, आप भी दे सकते हो, मैं भी दे सकती हूँ, कोई फिलोसफर भी दे सकता है, कोई भी दे सकता है। बट जो फिलोसफर किताब छपवा रहा है अपनी, उसने राइट करी है, लिखी है, तो उसके अंदर उसका क्या मेन वो रहता है, उसका यही रहता है कि राजनीतिक थॉट जो है मेरे, उसको मैं डिस्क्राइब कर पाऊँ अच्छे तरीके से। और फिर लास्ट में हम इन सब चीज़ों को एक थ्योरी के रूप में रखते हैं जिसको राजनीतिक सिद्धांत कहा जाता है। ये आपस में एक साइकिल के तौर पर साबित होता है, ये साइकिल की तरह चलता रहता है, ठीक है।
सो, अभी जो हमने पढ़ा है मैंने उसका डायग्राम आपको यहाँ पर शो किया है। ये डायग्राम आप अपने पेपर में भी बनाना, अपने नोट्स में भी बनाइए, बहुत हेल्पफुल रहेगा टीचर को भी समझने के लिए और आपको भी समझने के लिए, ठीक है। अब ये जो इसके अंदर जो मैंने हाईलाइटर से ये थोड़ा सा कलर किया है, ये आपको समझाने के लिए किया है। आप नोट्स में इसको हाईलाइट ऐसे कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप पेपर में हाईलाइटर का यूज़ मत करना, वो अलाउ नहीं होता है। देखो अभी हमने ये पढ़ा कि political science के बाद, राजनीतिक विज्ञान के बाद राजनीतिक दर्शन, फिर विचार, फिर सिद्धांत। मेरी बात सुनिए ध्यान से, राजनीतिक विज्ञान के बगैर राजनीतिक दर्शन बन ही नहीं सकता है किसी भी एंगल से, ये बात आप याद रखिएगा। फिर राजनीतिक दर्शन जब बन जाता है तो उससे थॉट्स बनते हैं और इससे थॉट्स बनने के बाद ही ये एक थ्योरी बन पाता है, इस बात को भी ध्यान में रखना है। यही चीज़ मैंने आपको पीछे समझाई है अभी थोड़ी देर पहले कि political science एक पहले सबसे पहली चीज़ साबित होती है, उसके बाद political philosophy आती है बहुत बड़े वास्ट तरीके से, फिर पॉलिटिकल थॉट निकल कर आता है, then political theory बन पाती है। ये है आपका एक्चुअली का एक डायग्राम जो आपकी पूरी यूनिट को अच्छे से डिस्क्राइब कर रहा है और उसने अच्छे से डिस्क्राइब किया भी है, ठीक है। आप इस डायग्राम को कॉपी कर लो, इस डायग्राम को बनाना अपनी कॉपी में और इसको याद रखो। अगर ये याद रहता है तो समझो कि फिर आपका पूरा जो टॉपिक है ना वो क्लियर हो जाएगा।
इसमें आपका कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं रहेगी। अब आगे बढ़ते हैं।
राजनीतिक सिद्धांत की विशेषताएं पढ़ते हैं आप, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ political science. सबसे पहले है मानव प्रकृति, नॉर्मेटिव नेचर। ये जो थ्योरीज है ना नॉर्मेटिव वाली और ये सब आपको अभी नेक्स्ट यूनिट में पढ़नी है। हम यहाँ पर एक थोड़े से इसको एक ब्रीफली पढ़ेंगे, ठीक है। राजनीतिक सिद्धांत अपने पर्सपेक्टिव में पूरा है, मानक है, ठीक है, उसको किसी की ज़रूरत नहीं है किसी को डिस्क्राइब करे। अब जैसे कि बहुत सारे ऐसे बोलते हैं कि political theory, जैसे फादर ऑफ politics सुकरात माने जाते हैं, ठीक है, फादर ऑफ politics सुकरात हैं, तो उन्होंने कुछ ना कुछ ऐसा किया जो उनकी हिस्ट्री लिखी गई। जैसे उनके लिए बहुत ज़्यादा एक ये बहुत फेमस बात कि सुकरात का डेथ कैसे हुई थी कि उनको विष देकर, जहर देकर मारा गया था, क्योंकि उन्होंने जस्टिस के लिए आवाज़ उठाई थी और वो उस टाइम के एक नास्तिक पर्सन थे जो रिलीजन में बिलीव नहीं रखते थे और उसकी वजह से इनको मार दिया गया था, जिसकी वजह से उनका जो शिष्य था प्लेटो, वो 18 साल डिप्रेशन में चला गया था। अब लोग बोलते हैं कि उनकी हिस्ट्री है। देखो हिस्ट्री जो होती है ना वो तो इंसानों की होती है, जिसका अर्थ ये निकला कि मूल्य, नैतिकता और राजनीतिक प्रणालियों को आदर्श रूप से कैसे कार्य करना चाहिए। मतलब ये कि देखो जितने भी फिलोसफर्स रह चुके हैं ना, उन्होंने कहा है कि अगर आप में एटिकेट्स है, अगर आप में मोरालिटी है, आप में फेथ है, तो आप सामने वाले को जस्टिस भी दे सकते हो और फ्रीडम भी दे सकते हो, इक्वालिटी भी दे सकते हो एज अ पॉलिटिशियन। अब देखो पहले तो पॉलिटिशियंस ऐसे गवर्नमेंट नहीं होती थी ना, राजा महाराजा हुआ करते थे, तो वो भी तो एक तरीके से हमारी गवर्नमेंट के रूप में साबित होते थे, ठीक है, इसलिए इसमें ये वाली बात बोली गई। दूसरा है वैचारिक दृष्टिकोण, कॉन्सेप्चुअल एनालिसिस। कॉन्सेप्चुअल एनालिसिस वैचारिक मतलब देखो एक होता है थॉट कि भाई मेरा थॉट है कि लड़कियों को आज के टाइम पे पढ़ाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये थॉट किसी और का भी है। क्यों आज के टाइम पे, क्यों पहले क्यों नहीं था? पहले इतना ज़्यादा, क्योंकि पहले के जो लोग थे वो बूढ़े बूढ़े जो जितने भी थे, जो या तो इस दुनिया से जा चुके हैं या अभी इस दुनिया में मौजूद हैं, वो लोगों का थॉट ऐसा नहीं था। वो तो लड़कियों को क्या लड़कों को भी पढ़ाना पसंद नहीं करते थे। तो उनका ये था कि भाई आठवीं तक पढ़ ली, सातवीं तक पढ़ लिया, कुछ कर लिया और पापा का बिजनेस है वो संभाल लिया, उनका ये। बाकी बेटियों को क्या ज़रूरत है, घर पे आ रहा है, घर पे खिलाओ, शादी हो जाएगी हस्बैंड खिलाएगा, बूढ़े हो जाएंगे बच्चे, बच्चे बेटे खिलाएंगे, जब औरत मर जाएगी। लेकिन अब वो ज़माना नहीं रहा, आदमी लड़के पढ़ते ही नहीं है <laughs> मतलब ऐसा नहीं है पढ़ते नहीं है, दिल पे मत ले जाना स्टूडेंट्स। इसका मतलब ये है कि ज़्यादातर घर की जिम्मेदारियों के चक्कर में नहीं पढ़ पाते हैं। तो अब घर की जिम्मेदारी संभाल ली भाई साहब, संभालने के बाद जॉब स्टार्ट कर दी। अब उस जॉब में उनका खुद का गुजारा नहीं हो पा रहा, आने वाली लड़की का क्या गुजारा कर पाएंगे? फैमिली को भी देना, हज़ार खर्चे, बिजली का बिल, ये वो ये वो। भाई मिडिल क्लास फैमिली हो, सबके घर में होता है ये सब कुछ। अपर क्लास वाले बच्चे को तो ज़रूरत ही नहीं है ना, वो क्यों ही करेगा जॉब, उसको तो ज़रूरत ही नहीं है।
फिर उस लिए इसलिए ये बोला जाता है कि आज के टाइम पे लड़कियों का पढ़ना भी बहुत ज़रूरी है। इसलिए नहीं कि वो उनकी मतलब वो पैसा कमा के लाएंगी या कुछ और है, नहीं नहीं, इसलिए कि अगर लड़का इतना नहीं कर पा रहा तो एटलीस्ट उसकी हेल्प तो कर देगी, उसके पार्टनर होने का फ़ायदा क्या है। ये मेरा पर्सपेक्टिव है। आपका पर्सपेक्टिव लड़की की पढ़ाई करने का कुछ और होगा, किसी और का कुछ और। सौ लोग हैं, सौ पर्सपेक्टिव, इनफैक्ट दो सौ पर्सपेक्टिव होंगे, एक इंसान का दो थॉट होगा, ठीक है। तो वही सेम चीज़ वैचारिक विश्लेषण में politics को लेकर रखा गया कि एक शख्स का दो थॉट होता है, एक तो ये नेगेटिव और एक ये पॉजिटिव। पॉजिटिव और नेगेटिव थॉट ज़रूर रखे जाते हैं, चाहे कोई भी केस हो। तीसरा है ऐतिहासिक और दार्शनिक जड़ें, हिस्टोरिकल और फिलोसफिकल पर्सपेक्टिव। सुकरात को ना विष दिया जाता, ना प्लेटो 18 साल डिप्रेशन में जाता, ना अरस्तु उसका स्टूडेंट बनता, ना अलेक्जेंडर अरस्तु का स्टूडेंट बनता, तो ना ही आज हम लोग politics पढ़ पाते। ये बात हकीकत है। सुकरात ने जस्टिस को डिस्क्राइब किया, प्लेटो ने सुकरात के पर्सपेक्टिव को डिस्क्राइब किया, अरस्तु ने प्लेटो के पर्सपेक्टिव को लेकर अपने पर्सपेक्टिव डिस्क्राइब करे, और अलेक्जेंडर सिकंदर ने अपने पर्सपेक्टिव को डिस्क्राइब करा। उन्होंने कहा गुरु हैं जी, मैं मानता हूँ उनको, लेकिन मैं अपना ही नज़रिया रखूँगा, ठीक है। ये हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है। इसके बाद वैचारिक परीक्षण, आइडियोलॉजी और थॉट, ये दोनों जो लिंक हैं आपस में लिंक करते हैं ये दोनों पॉइंट। आलोचनात्मक विश्लेषण, क्रिटि-, क्रिटिकल एनालिसिस। देखो एक टॉपिक अगर मैं जैसे आपको अभी बता रही हूँ ना, आप में से बहुत लोग इस बात से सहमत नहीं होंगे कि भाई साहब लड़कियों को पढ़ाओ, क्योंकि हो सकता है आपके घर में भी ऐसा हो कि नहीं नहीं आ, कोई बात नहीं, अभी बहन है मेरी, मैं खिला रहा हूँ, मेरे फादर खिला रहे हैं, इसकी शादी हो जाएगी, फिर इसका हस्बैंड खिलाएगा, उसके फिर बेटे खिलाएंगे, ऐसा होगा। ये पर्सपेक्टिव मिडिल क्लास फैमिली के लोगों में भी बहुत ज़्यादा है, इसलिए क्योंकि उनके पूर्वजों से वो टाइम सब कुछ चलता आ रहा। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि उनके पर ये सिचुएशन कभी पड़ी ही नहीं कि घर की लड़कियां भी कमाएं या घर में हाथ बटाएं, ऐसा भी हो सकता है, बहुत नज़रिए हो सकते हैं। तो आप में से पचास परसेंट लोग मेरे से साथ सहमत, या सत्तर लगा लो, सत्तर मेरे से सहमत है कि हाँ जी लड़कियों को पढ़ना चाहिए, उनमें से जो बाकी के तीस बचे हैं ना वो मुझसे सहमत नहीं है। तो क्रिटिकली एनालिसिस ज़रूरी होता है और लोगों का होता ही होता है। सुकरात ने चाहे कितना भी कुछ किया, कुछ भी था, फिर भी सुकरात को क्रिटिसाइज़ किया जाता है। प्लेटो ने सब कुछ दे दिया, इतने वॉल्यूम्स बना के निकल लिया बंदा, सब कुछ हो गया, लेकिन फिर भी क्रिटिकली एनालिसिस किस बात पे, भाई अट्ठारह साल डिप्रेशन में जाने का क्या तुक था, गुरु ही तो मरा था। पर वो गुरु उसके लिए क्या मायने रखता था, वो इसलिए सोचने वाली बात है, कोई अपने गुरु के मरने पर अट्ठारह साल डिप्रेशन में क्यों जाएगा, क्योंकि वो गुरु उनका सिर्फ गुरु नहीं था, वो गुरु उनका माता पिता, बहन भाई, हस्बैंड वाइफ, दुनिया का हर रिश्ता वो गुरु था उनके लिए, इस वजह से। तो हर चीज़ का दो नज़रिया होता है, हर पहलू दो, दो सॉरी हर पिक्चर के दो पहलू होते हैं, हमेशा दोनों देखने चाहिए, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सार और सिद्धांतिक, सार होता है एक तरीके से समरी, ठीक है, एक समरी और थ्योरी के तौर पे। अब समरी और थ्योरी के तौर पे पॉलिटिक्स को रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। लास्ट में अंत विषय दृष्टिकोण की अपना पर्सपेक्टिव क्या है पॉलिटिक्स को लेके। भाई मेरा पर्सपेक्टिव है कि पॉलिटिक्स जो है एक ऐसा टॉपिक है कि इंटरेस्ट बन गया तो कर लिया, नहीं बना तो कोई नहीं कर सकता, ये बात हकीकत है। हालांकि ये सभी टॉपिक्स के साथ है, लेकिन पॉलिटिक्स एक इतना खतरनाक टॉपिक है कि अगर इसको इंटरेस्ट से पढ़ लिया ना तो आप कामयाब हो, और नहीं पढ़ा तो फिर आप जहाँ हो वहीं रह जाओगे। ठीक है, राजनीतिक सिद्धांत का कार्य क्षेत्र नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करते हैं। होप सो आप लोगों को कोई डाउट नहीं रहा हो। इन केस कोई डाउट, क्वेश्चन या सजेशंस हैं तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या Telegram channel पे पूछ सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.